नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभे आपके साथ। bihar में कैबिनेट विस्तार को लेकर कई दिनों से चर्चा चल रही है, लेकिन फिलहाल ये चर्चा काफी तेज हो गई है। ऐसे में संभावित मंत्रियों के नाम खंगाले जा रहे हैं और इन सब के बीच अगर हम जेडीयू की बात करें तो जेडीयू की तरफ से बताया ये जा रहा है कि जातीय और साथ ही साथ क्षेत्रीय समीकरण को देखते हुए मंत्रियों का नाम तय किया जाएगा। इन सब के बीच कौन-कौन से वो संभावित नाम मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं, इसकी जानकारी आपको देते हैं। जेडीयू के सूत्रों से जो जानकारी सामने आ रही है उसके मुताबिक जेडीयू कोटा के मंत्रियों की जो संभावित नाम है उसमें जातीय समीकरण और क्षेत्र का खास ख्याल रखा गया है। यही कारण है कि सभी कोटे से कई चेहरों के नाम मंत्री की रेस में चल रहे हैं और मंत्री की कुर्सी की इस रेस में पिछली सरकार के भी मंत्री शामिल हैं। इस कोटे से bihar के नीतीश सरकार के पूर्व मंत्री मदन सहनी रेस में सबसे आगे हैं। खबर है कि मुकेश सहनी के कार्ड के तौर पर उन्हें मौका मिल सकता है, लेकिन एमएलसी भीष्म सहनी भी रेस में बने हुए हैं, जो नीतीश कुमार के नजदीकी माने जाते हैं। नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में दलित मंत्री के तौर पर जो दो नाम सबसे आगे हैं उनमें पूर्व डीजी और गोपालगंज जिला से आने वाले साफ सुथरी छवि के सुनील कुमार और पूर्व मंत्री महेश्वर हजारी, जो नीतीश कुमार के मुखर मंत्री के रूप में जाने जाते हैं, उनका नाम आगे है। नीतीश कुमार के खास माने जाने वाले और bihar विधानसभा में संसदीय कार्य पर गहरी पकड़ रखने वाले पूर्व मंत्री श्रवण कुमार रेस में कुर्मी कोटा से सबसे आगे हैं। वहीं कुशवाहा कोटा से युवा नेता और बांका से जदयू के जयंत राज कुशवाहा सबसे आगे हैं। वो युवा हैं और फिलहाल जदयू के राजनीति में लवकुश समीकरण में फिट बैठते हैं। इसके अलावा बिहारीगंज से जीतकर आने वाले वरिष्ठ नेता निरंजन मेहता भी कुशवाहा कोटे में सबसे आगे चल रहे हैं। राजपूत कोटे की बात की जाए तो पूर्णिया से आने वाली और जदयू की मुखर महिला राजपूत नेत्री लेसी सिंह सबसे आगे है। चर्चा निर्दलीय विधायक और पूर्व मंत्री नरेंद्र सिंह के बेटे सुमित सिंह की भी है, लेकिन उनके साथ एक मुश्किल आ रही है, वो ये कि आधिकारिक रूप से जदयू में वो शामिल नहीं है। हाँ, पार्टी को समर्थन जरूर दे रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार ने उन्हें भी आश्वासन दिया है कि वो मंत्री बनाए जा सकते हैं। इस रेस में वाल्मीकि नगर से दूसरी बार चुनाव जीतकर आने वाले रिंकू सिंह भी पीछे नहीं है, क्योंकि चंपारण इलाके से जीतकर आने वाले वो गिने चुने विधायकों में से एक है। मुस्लिम कोटे की बात की जाए तो नीतीश कुमार के पार्टी से एक भी मुस्लिम विधायक जीतकर नहीं आए हैं, लेकिन इसी बीच बीएसपी के एकमात्र विधायक जमा खान जेडीयू में शामिल हो गए हैं और मुस्लिम कोटा से मंत्री बनने की रेस में सबसे आगे हैं। इस रेस में एक नाम एमएलसी गुलाम गौस का भी चल रहा है, जो पसमांदा समाज से आते हैं और काफी वरिष्ठ नेता भी हैं। इन चेहरों के अलावा bihar के पूर्व मंत्री और नीतीश कुमार के बेहद नजदीक माने जाने वाले संजय झा भी मंत्री बनने की रेस में हैं। ऐसे में नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में इन संभावित चेहरों में किससे जगह मिलती है, यह देखना रोचक होगा।
तो आपको बता दें कि bihar में कैबिनेट विस्तार को लेकर सियासी चर्चा जोरों पर है, लेकिन इन सब के बीच अलग-अलग पार्टी की तरफ से अलग-अलग दावे किए जा रहे हैं। अगर बीजेपी की बात की जाए तो बीजेपी के तमाम वरिष्ठ नेता दिल्ली तक कूच करते हैं, अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करते हैं और लिस्ट बनाई जाती है। लेकिन फिलहाल इस बात की चर्चा नहीं हुई है कि ये लिस्ट मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को सौंपी गई। लेकिन इन सब के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू से वो कौन-कौन से संभावित नाम हैं जो मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं, इसकी चर्चा हमने आपसे की है। बताया तो ये जा रहा है कि जदयू की तरफ से क्षेत्रीय और जातिगत समीकरण को ध्यान में रखते हुए ही मंत्रिमंडल में अलग-अलग नेताओं को जगह दी जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।